जब राहुल गांधी थे तो उनके समय इतना महंगाई नहीं था, आजकल इतना महंगाई हो गया है कि लोग को कमा के भी अपना पेट के लिए नहीं हो पा रहा है।
पास करवा दिए हैं तो लग रहा है इस बार बनेगा, क्या कि बहुत असुविधा है, रास्ता इतना उबड़ खाबड़ हो गया है, आने जाने के लिए बहुत दिक्कत होती है।
हम्म।
धान उन ठीक होला गोड़ा धान?
बढ़िया है।
हाँ?
हाँ।
के बेचबा कि तोहिन खाबा?
खाबै कि हमें नहीं बेचिले।
नहीं बेचबा महिलाओं को जो हजार हजार दे रहे हो कैसा लग रहा है?
ना।
ठीक ही है, कहे कि पुरुष लोग तो काम करने चल जाते हैं, महिला लोग के लिए घर में घर का काम करते हैं, उन लोग को तो थोड़ा बहुत सहायता तो होना चाहिए ना सरकार को भी, तो हजार रुपया भी दे रहे हैं, अच्छी ही है।
हम्म। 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 आधार कार्ड कर फोटोकॉपी कने पासबुक कर फोटोकॉपी सब मांग मांग के ले गिला दिए ना सेकरो में मटिया दो नहीं जिन से तो लिख के लेके बात ना होने मटियाई दो।
कौन छाप में तो इन वोट दे वाला?
हाथ छाप में।
हाथ छाप में, congress के।
हाँ।
इधर तो अभी तक सभी congress में ही है, congress को ही वोट करेंगे।
हम्म।
हमारी चुनावी यात्रा khijarividhansabha के लाली पंचायत पहुंची है। लाली पंचायत का ये गढ़ा टोली है। जिनको समझ में नहीं आ रहा है लाली पंचायत, तो उनके लिए हम बता दें कि मेरे इस तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको दूर एक पहाड़ी दिख रहा होगा, थोड़ा सा कुहासा है, आपको देखने में थोड़ी असुविधा लग रही होगी क्योंकि शाम का समय है, बरसात हुआ है तो कुहासा भी आ चुका है। यहाँ पर इसे हेवन हिल के नाम से जान, जाना जाता है। जितने भी इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर इस इलाके में आते हैं और हेवन हिल के नाम से इस इलाके को जाना जाता है। चूंकि यहाँ के ग्रामीणों ने अब मना किया हुआ है इसे इस इलाके में आने के लिए, क्योंकि लोग आते थे गंदगी फैलाते थे। यहाँ के लोग इसे हेवन हिल नहीं कहते हैं, इसे कहते हैं कुटुम पहाड़। और हम लाली पंचायत के गढ़ा टोली गांव के गोड़ा खेत में है, मतलब यहाँ गोड़ा खेती हुआ था और महिलाएं जो हैं यहाँ पर अपनी खेती काट रही है, यानी कि जो गोड़ा धान है उसकी कटाई कर रही हैं। हम आपको बता दें कि धान दो तीन प्रकार के होते हैं, उनमें से गोड़ा धान भी होता है, खासकर आदिवासी लोग इसे जानते हैं। चूँकि हम चुनावी यात्रा पर हैं, किनको वोट देते हैं ये लोग और उनसे जिनको वोट देते हैं उनसे क्या सुविधाओं की ये आशा करते हैं, कितनी इनकी आशाएं पूरी हुई हैं, क्या नहीं पूरी हुई हैं, इनसे बातचीत करेंगे। का नाम होलो मैं?
हमार मेरी टोपो।
अच्छा, चुनाव आवत हो तो इनके कोनो खबर हो?
नहीं नहीं।
है? नहीं खबर हो। खैर धीरे धीरे जब चुनाव नजदीक आएगा तो पता चल ही जाएगा। कौन छाप में तो इन वोट दे वाला?
हाथ छाप में।
हाथ छाप में, congress के।
हाँ।
congress के देते आहा कि कभी बीजेपी की भी दे वाला?
नहीं, हम नो खेत देखे दे के आई तो
congress के।
हाँ।
हम्म, हम्म। का का तुहिन के सुविधा दे हो congress के तो इन वोट करा ला, का का तुहिन इलाका में सुविधा मिलो? रोड, सड़क, पुल, का का मिल हो?
पहले तो मिल रहे थे, एखन तो कुछो नहीं मिले तो।
हम्म।
नहीं मिले एखन कुछो।
तो के पेंशन उनसन मिलोला?
नहीं।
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 पति हो?
ना खाई हमार पति।
तो विधवा पेंशन नहीं मिलोला?
नहीं।
तो तो मुखिया उखिया के नहीं बोल ले, फॉर्म उम नहीं भर ले?
है मुखिया तुखिया से सबसे हम फार्म भर यार इथी बनलो काहे ना सब लिख लिख के लगाए हथिन काहे भरले तो।
नहीं बनलो।
नहीं एको बार।
का बोले का बोलोला मुखिया?
मुखिया जगह साइन करवा ली फिर वार्डो जगह साइन करवाए के कागज़ पत्र तो सब ले जाए ना लेकिन अबे नहीं करोला कुछो नहीं आवला।
हम्म।
ऐसे कई साल से हम करा थी लेकिन हमन मिलबे नहीं करतो। और कैसन आदमी मन का तुरते बन जाउला और मिलौला।
तो तोर नहीं बना था।
नहीं।
हम्म हम्म हम्म। तो तोय तोर खेतिए बाड़ी हो यहे सब करके तोई अपन घर उर चलाती।
आज ले। हाँ हम तो यही खेती बाड़ी हाँ जुन तो यही करीला।
हाँ।
हम तो कोई एखन कुछो काम धंधा अभी नहीं पारीला।
हम्म।
अरे एखन आज कल मरे से आदमी उनका साय साय पैसा आवत है। और हमार तो देखिन नहीं है तो तीस चालीस बरस हमार आदमी के मरल होई हो।
हम्म हम्म।
हमार तनी गो छुआ रहा तीन ठो से मना आप ऐसा बड़का बड़का बढ़ गेला।
हम्म हम्म
ई जोन हमार बेटा हो देखो इकर इकर लेखे हो गेला तनी गो तो हो गेला।
हम्म हम्म। अच्छा तो एकले तो अच्छा ई उम्र कर बेटा मने हो गेलै। हम्म। तो खेती बाड़ी तो एकले करिसला?
करीला तो हम दू जन है हमार देवर है सेकर से हम करीला।
हम्म हम्म।
खेतिए बाड़ी करीला।
तो मुखिया नहीं सुनलो तो तो विधायक के नहीं बोलले कि हमर काहे नहीं मिलत हो?
बोलीला विधिया मना हिया केते बैठे आवा ना कि कहाँ कहाँ कर केते आवा ना लेकिन ओ मने बनाए ले दे, देवा का है ना आधार कार्ड कर फोटो कॉपी कने पासबुक कर फोटो कॉपी सब मांग मांग के ले गिला दिए ना सेकरो में मटिया दो नहीं जिन से तो लिख के लेके बात ना उन्हें मटियाइए दो।
देखिए congress के कट्टर समर्थक हैं, ये कह रहे हैं कि हम लगातार उन्हीं को वोट दे रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में जो इनको सुविधा मिलनी चाहिए, एक देखिए पति की मृत्यु हुए इतने साल हो गए हैं, छोटे बच्चे बड़े हो गए हैं, अब तक इनको पेंशन नहीं मिल पा रहा है।
कैसा कितना साल हो गेलो।
कहीं ना कहीं कमी है जो पूरा करने की ज़रूरत है, क्योंकि चुनाव है, सिर्फ वादे नहीं, यहाँ पे काम करने की भी ज़रूरत है। फिलहाल और कुछ दीदी लोग यहाँ पर हैं, उनसे ही बातचीत करेंगे। धान उन ठीक है होला गोड़ा धान?
हम्म, बढ़िया है।
हाँ?
हाँ।
के बेचबा कि तोहिन खाबा?
खाबै कि हमें नहीं बेचिले ना।
नहीं बेचाला।
हमें
लेकिन बढ़िया एखन गोड़ा धान का रेट मिलौला?
हम्म, हाँ लेकिन हमें नहीं बेचिले ना।
नहीं बेचाला। हम्म, हम्म। और तोहिन के के वोट देवाला है?
वो है या कि congress है के।
हाथ छाप।
हाँ।
हम्म, तो
जितना हमें ने congress के दिविला।
सब congress, पूरा लाली पंचायत congress से होगा?
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
हाँ?
हम्म।
नहीं नहीं तो काट काट। अच्छा ही अच्छा ये बताओ कि congress के तुहिन इतना साल से वोट देवा था, का का दिलो तुहिन के?
देते के का ये दे धाव खाली बनाए दे है, है congress ये खाली या या पैसा देवत है से भाई।
हम्म? हम्म।
हाँ मैया योजना।
अच्छा मैया योजना तो के मिलत हो?
मिलत एक ही हज़ार।
कितने आवोला? एक, एक हजार ज्यादा हो कि कम हो?
नहीं एक ही हज़ार आवेला महीना में।
नहीं तो महीना में एक हजार आवोला तो एक हजार बगरा हो कि कम हो?
का नहीं एक हज़ारे रुपया है।
ठीक है हो। ये पूछा थी ठीक हो। हम्म?
नहीं इतने आए हो तो ज़्यादा नहीं आए हो तो का
कितने बार आए हो?
दुए बार।
दो बार आए हो। तो भैरिस की बेटी मने भी हैं?
बेटी है हमार।
बेटी मन के आवत हो?
नहीं वो मन के नहीं बनाए दे है काले।
काहे? उम्र नहीं हो हो।
हाँ चुन तो वो कहाँ।
हम्म। और बीजेपी और नया नया पार्टी के तो ही नहीं देवाला?
अब जैसे बतावे तब ना हमें ना कैसे अंदाजी के क्या अंदाज देवे जाबे।
हम्म।
जब वो अगला बतावथिन तब ना हम नहीं मतलब का बोलबो एखन छोड़ा मन गी कि या मने कहबथिन जैसन इके देवा इके देवा कह के कहबथिन उखे ना देवे जाबे।
के हो अगला? हाँ।
तो उखे देवेला।
अच्छा मतलब शुरू से congress के देवा था तो एखनो देवा था।
हम्म हम्म।
हैं? और दूसर पार्टी के नहीं सोचाला? हैं?
<laughs> कौन पार्टी के देबै तो।
हम्म। कमल छाप हो और भी बहुत छाप हो।
हम्म हाँ।
हैं? उमन के नहीं सोचाला?
जैसन बोलबथिन तब तब वैसने ना हम न देवे जाबे अब कैसे कमल छाप तो हाँ कमल छाप है यह है से नहीं दे ही।
हम्म। मोदी कर पार्टी नहीं अच्छा लगोला?
<laughs>
हैं? का?
का अच्छा कैसे नहीं लगते तो अब जैसन ना आदमी बन कहबे तैसने इके देबागे इके देबागे कह के कहबे उसने ना देवे जाबे हम।
इखे देवागे तो, तो उकरे दे देवे।
तो हम अकेले का दूसरा के देवे जाबे वैसन हो।
चलिए ये इलाका मतलब ये समझ में आ रहा है कि लाली पंचायत का ये जो गढ़ा टोली है ये लगभग कांग्रेसी गांव है, सब congress को वोट करते हैं, है ना?
सब congress. हम्म।
का छाप हो?
हाँ।
हाथ छाप। हाथ छाप है। फिलहाल एक बच्ची है वो भी धान काट रही है, उनसे ही बातचीत करेंगे। क्या नाम हुआ मैया तेरा?
बिलासी कुजूर।
बिलासी कुजूर। तुम लोग का खेत है?
हाँ।
हम्म, कितना तक पढ़ी हो?
इंटर तक।
इंटर तक।
हाँ।
उसके बाद आगे की पढ़ाई?
आ, मम्मी एक्सपायर कर गई तो सुविधा नहीं हो पा रही है इधर से रास्ता भी मतलब गाड़ी उड़ उड़ी मतलब गाड़ी घोड़ा का सुविधा नहीं है उतना खास।
हम्म, बहुत अंदर है ये गांव ना, बहुत दूर है, टाउन से बहुत दूर है ये लाली पंचायत।
सुबह हाँ। गाड़ी सुबह में चल जाती है फिर आने समय आठ बजे आती है तो हम लोग उधर उधर से आएंगे तो फिर वेट करना पड़ेगा ना आठ बजे का।
हम्म, लेकिन रास्ता तो पक्का है, ठीक ठाक रास्ता है।
नहीं कहीं कहीं पे उबड़ खाबड़ है जल्दी थोड़ी ना हो पाएगा।
हम्म
आधा घंटा का जगह में हम लोग को एक घंटा लग जाता है।
हम्म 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 तो इसके बाद नहीं पढ़ेगी?
हम लोग सुबह में हम्म, छोड़ दिए।
पढ़ाई छोड़ दी?
हाँ सुविधा ही नहीं हो रहा है तो क्या करें।
हम्म, पढ़ना चाहती हो?
पढ़ना तो चाहते हैं।
हम्म, क्या बनना चाहती हो? अगर पढ़ाई लिखाई बढ़िया हो गया, क्या बनना चाहती हो?
उतना तो खैर सभी खैर नहीं सोचे हैं लेकिन पढ़ेंगे लिखेंगे तो शिक्षित ज़रूर होंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। नौकरी करने का सोचती हो?
अभी तो इंटर तक ही किए हैं तो अभी नहीं सोचे हैं। आगे पढ़ाई करते तो सोचते लेकिन आधा अधूरा करके छूट गया।
लेकिन इंटर तक जिस तरीके से पढ़ाई की है, थोड़ा और कोशिश करती तो हमको लगता है ग्रेजुएशन कर लेती तो बढ़िया रहता, है ना?
हाँ नहीं हो पाया ना।
हम्म, हम्म। अच्छा ये बताओ कि 18 साल हो गया तुम्हारा, कभी वोट दी हो आज से पहले?
हम्म हो गया। नहीं दिए हैं मेरा वोटर कार्ड ही नहीं बना है। एक बार अप्लाई किए थे तो उसमें रद्द हो गया मेरा। हम लोग का पड़ता है बहुत अलग तरफ़ और हम भर दिए अलग तरफ़ से तो रद्द हुआ फिर नहीं किए हैं।
कौन है यहाँ का विधायक पता है?
rajeshkachhap
अच्छा, rajeshkachhap कैसा काम कर रहा है? क्योंकि जिस तरीके से आपकी माँ बता रही हैं कि लोग सब congress को वोट करते हैं, हाथ छाप को वोट करते हैं, तो कैसा काम कर रहे हैं rajeshkachhap?
करने का तो जिधर बनाता है उधर देखता है लेकिन खैर कहीं कहीं पे नहीं करता है।
हम्म।
जैसे इधर रास्ता भी खराब ही है सोचो लेकिन इधर बनाने बनाएँगे तो बोलता है लेकिन कब बनाएगा?
हम्म, हम्म।
जब आदमी को जब ज़रूरत रहेगा जब जब कहीं जाने का रहेगा वो जल्दी जा नहीं पाता है उबड़ खाबड़ का रास्ता में।
हम्म, अभी बहुत सारा शिलान्यास किए हैं विधायक, बहुत सारा उनका पोस्ट आता है। इस इलाके में भी कोई शिलान्यास हुआ है सड़क का?
हुआ है लेकिन बोलता है तो बनाएँगे लेकिन कब बनाएगा?
हम्म, शिलापट लगा है?
शायद लगा है ऐसा तो लगा मतलब सुने हैं पर पता नहीं हम देखे नहीं हैं लेकिन कहीं पे लगा है ऐसे तो बोल रहे थे।
अच्छा ये बताओ 18 साल हो गया है तो महिला सम्मान योजना का जो अभी निकला हुआ है, फॉर्म भरी थी, पैसा आता है?
हम फॉर्म नहीं भरे थे मेरा मेरा वोटर कार्ड नहीं बना ना तो हम गए थे प्रज्ञा तो पूछे कि क्या क्या लगता है बोल के तो वो बोले कि वोटर कार्ड नहीं बना है तो नहीं भराएगा।
नहीं भरी? हम्म। हम्म, मतलब वोटर कार्ड ये सुनिश्चित कर रहा है कि आप 18 साल से ऊपर है, इसलिए आ, आधा वोटर कार्ड होना बहुत ज़रूरी है। तो आधार वोटर कार्ड के लिए क्यों नहीं दौड़ी तुम, क्यों अभी तक नहीं बनवा पाई?
अप्लाई तो किए थे लेकिन रद्द हो गया फिर से ट्राई नहीं ट्राई नहीं मारे हैं।
बीएलओ है इधर? बीएलओ मैडम है इधर?
मतलब
बीएलओ जो बनाती है, फॉर्म वॉर्म भरती है अ, वोटर कार्ड के लिए है, तो वो भरी, फॉर्म भरी तुम्हारा?
हाँ है। हाँ हाँ है है। भरे थे लेकिन मतलब रद्द हुआ तो फिर हम ट्राई ही नहीं मारे।
हम्म। अच्छा, hemant soren को जान रहे हैं?
हाँ।
कौन है?
वो झारखंड का मुख्यमंत्री hemant soren.
बहुत बढ़िया, कैसा काम कर रहे हैं, कैसा लग रहा है? देखते तो होंगे मोबाइल वगैरह में।
हाँ।
कैसा लग रहा है?
अच्छे है आदिवासी का ये मतलब मुख्यमंत्री hemant soren अच्छे तो काम करते हैं।
हम्म हम्म। काम बढ़िया लग रहा है?
हाँ।
और महिलाओं को जो हजार हजार दे रहे हो कैसा लग रहा है?
ठीक ही है, कहे कि पुरुष लोग तो काम करने चल जाते हैं, महिला लोग के लिए घर में घर का काम करते हैं, उन लोग को तो थोड़ा बहुत सहायता तो होना चाहिए ना सरकार को भी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हज़ार रुपया भी दे रहे हैं, अच्छी ही है।
लेकिन तुम्हारा नहीं भराया नहीं?
हाँ।
हम्म, खैर दोबारा अगर फॉर्म निकलता है तो जरूर भरना है ना। खैर आपकी माँ कौन है?
मेरी माँ तो नहीं है।
नहीं है ना, अच्छा एक्सपायर कर गई है। तो किसका खेत में तुम काटने आई है?
ये खुद का खेत है, हमारा खेत है।
तो ये पूरा खेती तुम ही देखती हो?
हाँ, अभी तो
हाँ?
घर में कोई करने वाला नहीं है तो ज़िम्मेदारी तो हम लोग घर में चार जन हैं, एक भैया बाहर गए हुए हैं कमाने रोजी रोटी के लिए और बाबा भी काम करने जाते हैं, एक भैया हैं वो भी जाते हैं, हम छोटे हम घर में देखते हैं।
कौन कौन है तुम लोग परिवार में? हम्म। हम्म। देखिए छोटी सी बच्ची है, इंटर पास की है और ये पूरा खेत इसके हवाले है। खेती करना, कटवाना, सब कुछ ये देखती है। मैया सम्मान योजना का फॉर्म नहीं भर पाई क्योंकि इसके पास वोटर कार्ड नहीं था। 18 साल कंप्लीट हो चुका है, वोट भी नहीं दे पाएगी क्योंकि अभी तक ये वोटर कार्ड नहीं बनवा पाई है। बहुत सारी मुश्किलें गांव देहात में मिलती हैं जब लोग अपने कागजात वगैरह नहीं बनवा पाते। जैसे माँ ने कहा कि अभी तक इनका विधवा पेंशन नहीं बना है, तो ये सारी समस्याएं गांव में आपको अधिकतर देखने के लिए मिलेगी। जनता जो है बाकायदा अपना पसंदीदा जो पार्टी है या जो चेहरे हैं उनको वोट करती है, लेकिन जो एक्चुअल में उनको मिलना चाहिए सहायता वो नहीं मिल पाता है और कहीं ना कहीं निराश है जनता। और ये चाह रही है कि हम जब भी सरकार किसी की भी आए इनके लिए सोचे, इनके लिए कुछ करे। इस बार तुम लोग किसको वोट करोगी?
हाथ छाप में।
हाँ?
हाथ छाप में।
हाथ छाप में तुम तो नहीं दे पाएगी। लेकिन
नहीं दे पाएंगे, लेकिन इधर की महिला जो हम लोग का congress पार्टी है उन्हीं को देते हैं।
congress क्यों इतना पसंद है मैया?
कहे कि पहले से देते आए हैं।
हाँ। तो इतिहास नहीं बदलना है क्या?
समय पर बदलना भी पड़ता है।
हाँ। लेकिन congress से पसंद है।
हाँ।
हम्म। congress का किसी बड़े नेता को जानती हो?
नहीं, हम तो नहीं जान पाएंगे।
राहुल गांधी को?
हाँ।
हम्म, तो वही है ना बड़ा नेता, जानती हो?
हम्म, हम्म, हाँ।
कैसे लगते हैं?
अच्छे हैं, कहे कि पहले तो वही ना, मोदी तो बाद में आया है ना, बीजेपी सरकार पहले तो वे थे, जब वो जोगा के गए तब तो ये बना है।
हाँ। हम्म।
ये खुद थोड़ी ना किया है पूरा, जब अगला बचा के रखा तब ये आया है।
हम्म।
जब उनके समय था तो इतना महंगाई नहीं था।
हम्म।
जब राहुल गांधी थे तो उनके समय इतना महंगाई नहीं था। आजकल इतना महंगाई हो गया है कि लोग को कमा के भी अपना पेट के लिए नहीं हो पा रहा है।
हम्म। तो आपको ये लग रहा है कि बीजेपी आई है तो महंगाई बढ़ गई है?
हमको लगता है कि महंगाई हो गया है।
हम्म। तो मोदी जी बढ़िया काम कर रहे हैं कि नहीं?
जितना काम मतलब कर रहे हैं, लेकिन जितना करते हैं उतना टैक्स भी तो ले रहा है ना।
हम्म।
कौन से हिसाब से हम लोग हमें लोग का पैसा को ले रहा है, कौन से हिसाब से हम लोग को आम जनता को चुकती कर रहा है, हम लोग को पते नहीं चलता है।
हम्म, हम्म। एक किसान को भी टैक्स भरना पड़ रहा है।
हाँ, एक किसान को भी टैक्स, कहीं भी जाओ सब जगह टैक्स ही लेता है।
हम्म।
अभी तेल का दाम बढ़ा दिया, सब चीज़ का दाम महंगाई बढ़ा दिया, उसी हिसाब से हम लोग को कौन सा हिसाब से हम लोग को ही हम लोग का पैसे यानी हम ही लोग को मिल रहा है, लेकिन हम लोग बोलते हैं कि सरकार दे रहा है अपने पैसे, खुद का पैसा है।
हम्म। टैक्स का पैसा है।
हाँ, ये टैक्स का पैसा वो खुद अपने पॉकेट से नहीं देता है, हमें लोग का पैसा को हाँ, किसान ही को देता है।
हम्म। तो क्या चाहते हैं केंद्र में मोदी की सरकार हटे, congress आए, क्या लग रहा है? आप क्या चाहते हैं?
हम तो congress ही हमको पसंद है।
congress ही पसंद है।
हाँ।
लेकिन बहुत निराशा वाली बात है कि बेचारी का वोटर कार्ड नहीं है और इसको congress बहुत पसंद है। इस इलाके के लोगों के लिए congress की है शायद, इसलिए लोग यहाँ पे नाम ले रहे हैं और उन्हीं को परंपरागत पार्टी के रूप में उन्हीं को इस बार वोट देने की सोच रहे हैं। फिलहाल छोटी सी बच्ची है लेकिन पढ़ी लिखी है, तो भाई पढ़े लिखे लोग महंगाई को समझते हैं और उस पर बोल खुलकर बोलते हैं। तो ही नहीं बारी की के देबा वोट?
अब आता ही होले जो के के देबै।
हाँ, वोट तो आए गेलो, ई, ई बारी भी की के देबा बोला?
जैसन बतावे तो जेके देवे के ओके देबै।
तोर कहाँ मन हो?
इखे देबै हाथ छाप।
<laughs> अला ई, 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 इनका कहना है कि जो सब जहाँ देंगे हम वहीं देंगे, लेकिन हाँ हाथ छाप पसंद है। तो हम आए ई बारी की के वोट देबे?
जेके बलबा से खे आओ के देबै।
तो के कौन पार्टी पसंद, कौन छाप में तो देबे ही बताओ।
दे आई से है छाप के।
कौन छाप?
वो हाथ छाप।
हाथ छाप congress के।
हाँ।
हम्म। चलिए, असुविधाओं के बीच ये महिलाएं रह रही है, ये बच्चियां रह रही हैं, लेकिन आज भी congress को इस इलाके में पसंद कर रहे हैं लोग। महंगाई से त्रस्त है लोग और कह रहे हैं कि हम महंगाई से थोड़ा सा ऊपर निकलने की बात करेंगे और congress को वोट करेंगे। फिलहाल इस गोड़ा खेत में एक युवा है इस गांव के, उनसे बातचीत थोड़ा कर लेते हैं। क्या नाम हुआ दादा?
मनोज लकड़ा।
मनोज। मनोज जी बताए, महिलाओं की पसंद यहाँ पे congress है, पुरुषों की पसंद क्या है?
देखिए, यहाँ तो सभी की पसंद ही congress ही है और वर्षों से चलते आ रहे हैं congress को, इसलिए सब कोई congress को ही पसंद करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो अभी तक सब congress में ही है, लेकिन कुछ कुछ काम से congress पार्टी से भी नाराज़ हैं इधर के लोग।
हम्म। हम्म।
जैसे कि इधर रोड का भी विधायक हैं rajeshkachhap, तो रोड का ये करना था, शिलान्यास करना था, वो भी टाइम से नहीं किया, अब लेट से हुआ, इसमें भी सही टाइम पे काम होगा नहीं होगा, अब देखिए।
हम्म। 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 शिलान्यास हुआ है, हम्म।
हो गया है।
मतलब फंड पास हो गया है, अब बस चुनाव के बाद आना है।
पास हो गया।
तो जिसकी भी सरकार आए, बीजेपी आए, congress आए, रोड तो बनेगा आपका, ये क्लियर है, है ना?
जी हाँ जी।
मतलब पास तो करवा दिए हैं विधायक जी।
जी हाँ पास करवा दिए हैं तो लग रहा है इस बार बनेगा, क्या कि इधर बहुत असुविधा है, रास्ता इतना उबड़ खाबड़ हो गया है, आने जाने के लिए बहुत दिक्कत होती है।
हम्म। अच्छा, शिलान्यास कर दिए हैं, तो इस बार किसको वोट करेंगे आप लोग?
इधर तो अभी तक सभी congress में ही है, congress को ही वोट दे करेंगे।
हम्म। बीजेपी क्यों पसंद नहीं है भाई, क्या खराबी है बीजेपी में?
बीजेपी में भी देखिए खराबी नहीं है, पर जो अभी मोदी जी इतना साल से ये मंत्री रहे, लेकिन वो प्रधानमंत्री रहे, वो भी ठीक से काम नहीं किए।
प्रधानमंत्री। हम्म। सब पूरा देश तो बोल रहा है विश्व गुरु बना दिए हैं।
सबका कहना अलग अलग है, सबका मानना अलग है।
हाँ।
जो आदिवासियों का कहना है कि हम लोग का congress ही ठीक है, हम लोग सभी congress में ही हैं, हम लोग सभी आदिवासी हैं जी।
हम्म। सब कांग्रेसी है ना। अच्छा, ये पूरा लाली पंचायत कांग्रेसी है क्या?
नहीं, इसमें कुछ कुछ लोग भी हैं, दूसरा jbkss में है, कोई है बीजेपी में।
हम्म। हम्म।
जी।
अधिकतर लोग किसमें हैं?
अधिकतर लोग जैसे उधर अलग अलग टोला है, उस हिसाब से उधर बीजेपी में बहुत कुछ है और इधर जितना आदिवासी लोग है ये लोग congress में है।
हम्म। अच्छा, मतलब ये समझ के चलिए कि इस लाली पंचायत में आदिवासी वर्ग जो है congress को पसंद कर रहा है, बाकी जो दूसरे समुदाय के लोग हैं वो बीजेपी को पसंद कर रहे हैं और इनका कहना है कुछ लोग jbkss को यानी कि जयराम महतो की पार्टी को भी पसंद कर रहे हैं। फिलहाल कई पार्टियां इस khijarividhansabha में आएंगी, जीत किसकी होगी ये तो तेईस नवंबर को पता चलेगा। लेकिन हाँ, लाली पंचायत का जो गढ़ा टोली है और बगल में जो हेवन हिल है, जिसे लोग यहाँ पर कुटुंब पहाड़ भी कहते हैं, ये जो इलाका है ये पूरा congress का इलाका। अब देखना ये होगा कि लोग कितना भर भर के वोट congress को देंगे, बीजेपी को देंगे या फिर jbkss को देंगे। फिलहाल महिलाएं और पुरुष जो युवा वर्ग है उन्होंने ठाना है कि यहाँ पर फिलहाल हम congress को साथ देंगे। फिलहाल आगे हम जाएंगे, जब लाली पंचायत से, लाली पंचायत के दूसरे गांव में हम जाने की कोशिश करेंगे कि जो बीजेपी और jbkss के लोग हैं वो इस बार क्या चाह रहे हैं, क्या परिवर्तन चाह रहे हैं इस khijarividhansabha में। फिलहाल गोड़ा खेत में हम हैं, महिलाओं से हमने बातचीत की है कि असुविधाएं भी इन्होंने बताई हैं। बच्ची का भी कहना है कि हम आगे पढ़ना चाहते हैं, लेकिन सड़क ठीक-ठाक नहीं है, जिसकी वजह से समय का बहुत लॉस होता है और जिस वजह से हम शहर नहीं पहुंच पाते हैं। तो फिलहाल इन असुविधाओं के बीच चुनावी रणनीति क्या होगी, कौन पार्टी यहाँ से निकलकर बाहर जाएगा, ये तेईस नवंबर को पता चलेगा। लेकिन groundreport हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आपको वोट देना और ये वोट आप सोच समझ के इस बार दीजिएगा और ये groundreport आपको बताएगा कि क्या सच्चाई है khijarividhansabha की। फिलहाल अब इस वक्त के लिए जोहार रहेगा।